गुट मॉर्णिंग फ्रेंस जै मातादी कैसे हैं आप सबी आसा करते हैं कि बहुत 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 ही अच्छे होंगे आपके अपने यूटूब चैनल नेला मिश्रा ब्लॉग में स्वागत है फ्रेंस तो मॉर्णिंग का टाइम है मॉर्णिंग के बज रहे हैं साड़े साथ और यहां पर मिटी साम को ही भीगा दिये थे फ्रेंस और जैसे साम में थोड़ा सा अंधेरा हो चुका था तो मिटी हमें पता ही नहीं चल पाया इसमें दो जैसे कलर का मिटी हो गया है एक तो हमारी पो है फिर भी ठीक है क्योंकि पोतनी मिटी का कलर ही ऐसा होता है कि विल्कुल इसमें ओ जो मिटी है अलग सा मिटी हो गया ओ पता नहीं चल पा रहा है फिर भी हमने का रात का टाइम था और जैसे गलती से हो गया क्योंकि यह जो पोतनी मिटी का लिपाई पुताई है फ्रेंस बहुत अच्छा लगता है कहीं भी पुताई कर दो एकदम चमचमा सा जाता है उस जगह को पुताई के बाद बहुत अच्छा लगता है देखने में और यहां पर हम जो साइड में थोड़े से चूहे लोग गड़ा भी कर दिये थे तो फिर हमने कहा बस उसको भी हम लगे हाथ जैसे की थोड़ा सा बैठा देते हैं मिटी से और वह भी क्लीन हो जाएगा क्योंकि जैसे की जो मिटी का फर्स होता है आए दिन अगर चूहे हैं तो फिर इस सब प्राब्लम होते ही रहता है चूहे लोग गड़े से कहीं ना कहीं थोड़े बहुत कर ही देते हैं और यहां क जालकर उसको हम पहले हमने का फूलते रहेगा जहां तक तब तक हमें लिपाई का जरूरत है उधर हम लिपाई-पुताई का काम करते रहते हैं और यहां पर कंकड़ हम अच्छे से निकाल लिये हैं मिटी भी हमारा अच्छे से तैयार हो गया है लेकिन आज के मिटी का जो क पोतनी मिटी का कलर नहीं आ रहा है उपहर कर क्यूकि तोड़ा सा दूसरा मिटी भी मिक्स हो चुका है गलती से जैसे रात के टाइम में उतना पता नहीं चल पता है फ्रेंस कौनसा जैसे मिटी है सभी एक जगह रखा था तो हमने बस उठाया और भीगा दिया हमने सोचा प गोले उसका भी रखा था थोड़ा जो ब्लेक मिटी होती है तालाप की ओवी ओहीं पर रखी थी तो गलती से ओवी भीग गया तो लेकिन फिर भी ओग कलर उतना नहीं पता चल पा रहा है क्योंकि आधियाद मिटी इसमें पोतनी है और उसमें ब्लेक वाली मिटी जो होती है ओ पुताई का है तो पोतनी मिटी में हम सारे पुताई का काम करते चले आ रहे हैं लेकिन एक कलर हमारा आज थोड़ा सा जैसे जगां कुछ अलग सा दिखने लगेगा लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा फ्रेंस बहुत अच्छे से कलर ऊएसा ही दिख रहे है चारों तरप से त पुताई का ही रखे हुए हैं क्योंकि इसके बाद से फिर थोड़ा सा जैसे जब कोई काम करते हैं तो फिर थोड़ा सा जैसे आराम करने का भी मन होता है तो थोड़ा तबित भी ठीक नहीं था आज हमें दवा भी लेने जाना था तो चले गए थे दवा लेने और उसके बा के बाद हमने का थोड़ा सा आराम करते हैं और इसके बाद से आज हमारे जो वीडियो का जो भी आराम के बाद तो थोड़े चोटे-मठी काम होते ही हैं क्योंकि रोज डेली का काम है गाव में काफी सारी काम होते हैं सभी काम को करना पड़ता है तो हमने जो भी काम हमें हमारा था साम का जैसे की होता है तो उसको करने के बाद हमने का बस अब फटा फट से हम अपने वीडियो का एडिटिंग कर लेते हैं इस टाइम पर हम वाइस अबर कर रहे हैं तो इस में सब्सक्राइब लीए हमने अपने ब्लॉग का में औराम के बाद करना था क्या गौन चैम देखते हैं, आज हमारे डेली के टाइम पर जैसे 9 वसते वसते हम अपने ब्लोग को आप लोगों तक पहुचा देते हैं, जैसे रात में, तो फिर आज हो पाता है कि नहीं हो पता है तो अब देखते हैं कितना टाइम लगेगा अपलोड होने में और आप लोग बताईएगा फ्रेंज आज का जो मिट्टी है आप लोगों को डेली जैसे हम पुताई करते आ रहा हैं पोतनी मिट्टी से तो आज का जो मिट्टी है डेली के कलर जैसा ही लग रहा है या थोड़ा बहुत अलग कुछ लग रहा है क्योंकि तसले के मिट्टी से ही आप लोग बता सकते हैं कि कलर थोड क्या है भी गया मिट्टी तो मिट्टी लेकिन यह जो बोतनी मिट्टी होता है उसका कलर बहुत ही गजब का है हमारी बहुत सारी बहने इस मिट्टी को पसंद भी करती हैं और बहुत अच्छा लगता है जब आप लोगों की प्यारे प्यारे से कमेंट मिलते हैं और कल के वीड बंगाल से प्रताब गड़ से और काफी सारी बहने अलग अलग जगह से पाकिस्तान से और ऐसे कुछ हैं जैसे कि हमने नोट भी किया फ्रेंस नोट करके हम रखे हुए हैं और हम आज थोड़ा हमारा ब्लोग भी लेट हो गया है आज हम सभी का नाम नहीं बता पा रहे हैं ले और जितने भी बहने हमारी बताएं और जितने भी जैसे कि यूट्यूब फैमली हम से जुड़े हुए हैं सभी ने बताया कि हम यहां यहां से आपका ब्लोग देखते हैं हम सभी का नाम नोट करके रख लिए हैं और जैसे कि हम थोड़ा आज लेट हुआ है तो आज नहीं नहीं बता पा रहा हैं कि थोड़ा सा वीडियो भी हमारा उतना लेंzhओ नहीं है जैसे कि लिपाई-पुताई का जब वीडियो होता है काफी सारा काम होता है तो आएसे कुछ हम आप लोगों को कली आप अर्सों के ब्लोग में जरूद जितने भी बैले हमारी बताएं सभी क का नाम बताएंगे कि आप यहां यहां से बोल रही हैं और क्यूंकि नाम तो हम किलियर से नहीं जान पाते हैं फ्रेंज क्यूंकि आप लोग हमें नाम तो नहीं बताते हैं हमारी हैं को शिष्टर जो अपना नाम भी उसमें बता देती हैं लेकिन असा भी नहीं बता पाते हैं तो उसके लिए कोई बात नहीं है जो भी ID का नाम होगा हम उसी नाम से आप लोगों का नाम लेंगे और जैसे यह भी बताएंगे कि आप यहां से हमारे ब्लॉग को देखते हैं मन को बहुत सुकून मिलता है फ्रेंश क्योंकि जो जितना भी मेनत कर रहे हैं आप लोगों के प्यारे-प्यारे सी कमेंट पढ़ने के बाद बहुत ज्यादा सुकून मिलता है सारी थकान दूर हो जाते है फ्रेंश फिर से एक अलग सा एनरजी होता है कि फिर हम अपने काम को वहीं से स्टार्ट करें और आप लोगों को काफी डेली डेली अच्छे अच्छे से ब्लोग लेकर आप लोगों के लिए लेकर आते रहें और आप लोग भी हमारे वीडियो को खुब पसंद करते हैं और हमें खुब सपोर्ट भी करते हैं फ्रेंस बहुत अच्छा लगता है और जो भाइबन हमारे वीडियो को देखते हैं और काफी प्यारा-प्यारा सा कमेंट करते हैं उनको बहुत-बहुत-बहुत दिल से धन्यवाद फ्रेंज और जो भाइबन हमारे वीडियो को देखते हैं पर कमेंट नहीं कर पाते हैं उनको भी बहुत-बहुत-बहुत दिल से धन्यवाद फ्रेंस आप लोग खुश रहें अपने लाइफ में और ऐसे ही आगे भी अपना प्यार और आशिरबाद बनाए रहें फ्रेंस ताकि हमारा होसला बढ़ते रहें और हम भी अच्छे अच्छे ब्लोग लेकर आते रहें और हमारा वीडियो अगर थोड़ा सा भी आ की हमारे हर वीडियो का नोटीफीकिसन सबसे पहले आपको ही मिले और कल का जो कमेंट था कल के वीडियो का फ्रेंस हम कई बहले को रिप्लाइड दे चुके हैं और कही बहταी कमेंट हम पढ़ चुके हैं पर अभी रिप्लाइड नहीं दे पाए कि मॉर्निंग से ही उठते ही सारे काम में लगे हुए हैं इसके बाद से फिर आप लोगों को हमने सुरू में ही बताये कि दवा भी लेने जाना था क्योंकि पैर के तलवे का हम थोड़ा दवा भी कर रहे हैं पैरों के और हाथों के ही महनत से हमारा सभी काम होता है जैसे लिप जो भी घर के जैसे नमक पानी से धुलाई करना साम को फिर रात में जैसे तलों में जो मसाज का काम होता है सरसो के तेल से ओ सभी भी कर रहे हैं और दवा भी ले रहे हैं थोड़ा आराम है पहले से तो हमने आप पूरा जैसे अच्छे से दवा भी कर लें ताकि हमारा जो प पामबंधों का तो फिर जगह एकदम जो जगह है उसको हमें किलियर करना है और इसके वाद से जब देखते हैं कि घर के अंदर का जहां लिपाए पुताई का जगह जैसे थोड़ा गड़बर दिखने लगा है कलर थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है गंदा सा दिखने लग दक जासानी से मिलती रहेगी और हमारा काम इसी मिटी से चलते रहेगा पोतनी मिटी का लिपाई पुताई और जब यह मिटी बारिस हो जाएगा उससे पहले हम इस नरे हम इस मिटी को जैसे कि रखलेन सब्सक्रान करकrous हम concurन कर स Way धर पैano Okay प्रेंस से मिट्टी कितना भी रख लो तो फिर खतम हो ही जाता है तो ऐसा कुछ अभी चल रहा है फ्रेंस और बारिस के लिए हमें अभी काफी सारी मिट्टी लाना है तो तालाब से मंगवाना है और मिट्टी पुताई का ही बात नहीं होता है फ्रेंस मिट्टी लाने का भी बात होता है जो कि बहुत ज्यादा मिटी लाने में मेहनत लगता है और यहां पर जैसे कि सनी के पापा भी बैठे हैं और सौरब भी बैठा है सबी लोग अपना मेरा लिपाई पुताई देख रहे हैं क्योंकि यह मिटी का कलर जो है सबी को पसंद आता है और सबी को जब चोटी चोटी जो कंकड हैं फ्रेंस छूड जाते हैं तो फिर इन सभी कंकडों को मैं हाथों से खीसते खीसते इसको हटाते जाती हूँ और वैसे जैसे कि आज की मिट्टी तो काफी अच्छी सी हमारी घुल मिल गई थी और कंकड भी हम छान कर अच्छे से निकाल लिये थे थ लेकिन आज थोड़े पतले लेयर में ही पुताई किये हैं जैसे रोज से कम ही गाड़ा था आज का मिट्टी और कपड़े से भी हो सकता था लेकिन हमने कपड़े से पुताई नहीं किया क्योंकि ए मिट्टी जो है पोतनी मिट्टी होती है फ्रेंस तो हाथों से ही इसका तो बाल भी धुलना है फिर से हमें और यहां पर देख सकते हैं फ्रेंज काफी हमारा अच्छे से इतना हमने आज पुताई का काम कर दिया है सनी की पापा उधर लेटे हुए हैं तो वस थोड़ा थंडा थंडा सा हावा लग रहा है क्योंकि अब यहां चाया है तो वस देख स करते हैं थोड़ा जूम करके हम दिखाएंगे क्योंकि हमारी बहुत सारी बहने बोलती हैं कि वीडियो के लाश्ट में दिखाया करें जैसे की लिपाई पुताई जब कंप्लीट हो जाता है फ्रेंस तो जैसे हम लाश्ट में उसका कलर दिखाएं और आप लोगों को वह कलर देखने को मिले कि किस कलर में आया हुआ है लिपाई पुताई का जो है अच्छे से तो नहीं सुखा था लेकिन जो भी हम पुताई करने के बाद जेश्ट आप लोगों को दिखाएं जो भी थोड़ा बहुत सुखा था नहीं सुखा था आप लोगों से हमने सेयर के लेकिन क किसे लोग बताईएगा देली के पोतनी मिटी से थोड़ा सा कलर बदला हुआ था यह नहीं? क्योंकि हमें तो लग रहा था कि जो हमारा ढेली का पोतनी मिटी ही होता था वो इसका कलर घजब का होता था अलग सा ही color दिखता था लेकिन आज थोड़ा McCle别 चेंज था तो वस चलिए फ्रेंस क्योंकि आज आप टाइम देखी सकते हैं स्टों मार का दिन है और पीछे अंधेरा काफी छाया हुआ है और तालाब है पीछे देख सकते हैं तालाब के पास ही खड़े हैं हम तो क्योंकि जादा तर जब वो साम का टाइम होता है काफी ठंड करने में भी टाइम लगता है और वीडियो के पास बज़े से ही लगे हैं फ्रेंस लेकिन अभी हमारा काम खतम हो रहा है जो भी है तो अब वीडियो का अंड कर लेते हैं फिर इसके बासे मिलते हैं आप लोगों से कल के ब्लॉग में अच्छे से प्यारे से ब्लॉग के साथ तब तक के लिए बाबाई फ्रेंस वीडियो देखने के लिए थांक यू